हेलो दोस्तों, नमस्कार। बात कर रहे हैं सिक्सटीन ऑफ फरवरी के सेशन की, और आज हम द हिंदू न्यूज़पेपर डिस्कस नहीं कर रहे, आज हम बात कर रहे हैं Financial Express के एक आर्टिकल की, क्योंकि इस तरह के जो न्यूज़ आर्टिकल्स होते हैं, जो न्यूज़ बिजनेस रिलेटेड होती हैं, उनमें कुछ टर्मिनोलॉजी डिफरेंट है। तो उन टर्म्स को हम जानेंगे और देखेंगे कि किस प्रकार से इस प्रकार के एडिटोरियल्स को या फिर आर्टिकल्स को डील किया जाना चाहिए। तो Financial Express का ये जो आर्टिकल है, इसमें the central government on Thursday cut the windfall tax. Central government ने, केंद्र सरकार ने थर्सडे को क्या किया, कट किया, कटौती की, किसमें, विंडफॉल टैक्स में। ये क्या होता है बात करेंगे। और the special additional excise duty, या फिर यूँ कहें कि एक स्पेशल अतिरिक्त एक, अ, एक्साइज ड्यूटी जो है उसमें कटौती की, किस चीज पर, domestically produced crude oil and diesel exports पर। डोमेस्टिकली प्रोड्यूस का मतलब जो घर में ही उत्पादित की जाती है, जो कि देश में ही प्रोड्यूस की जा रहा जो क्रूड ऑयल है, कच्चा तेल है और डीजल के जो एक्सपोर्ट्स हैं उन पर। ठीक है, तो सब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट। वर्ब इसकी क्या है, कट। कट की तीनों फॉर्म सेम होती है, पता है आपको। ट्यूसडे थर्सडे से पहले ऑन क्यों है, क्योंकि यहाँ पे ये डे का नाम है। ठीक है, तो गवर्नमेंट ने थर्सडे को विंडफॉल टैक्स में कटौती की है या फिर इसमें कटौती की है, किस चीज पर, उन एक्सपोर्ट्स पर जो या तो डीजल का एक्सपोर्ट है या क्रूड ऑयल का एक्सपोर्ट है, और ये दोनों ही डीजल और क्रूड ऑयल, कच्चा तेल और डीजल प्रोड्यूस कहाँ किए जा रहे हैं, डोमेस्टिकली प्रोड्यूस हो रहे हैं, देश में प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो यहाँ पे, अ, विंडफॉल टैक्स क्या है, ये काफी बार आपको सुनने को मिलेगा। विंडफॉल टैक्स जो है, ये एक, अ, विंडफॉल जो शब्द है उसको समझ लें पहले कि विंडफॉल का मतलब होता है जो अप्रत्याशित हो, जो धनराशि, जो पैसा अनएक्सपेक्टेड आए, अप्रत्याशित आए, अचानक से आए, उस पैसे को हम बोलते हैं विंडफॉल। तो विंडफॉल टैक्स उसी से संबंधित है। अगर कोई पैसा किसी कंपनी के पास अप्रत्याशित रूप से आ रहा है, किसी वर्ष उसका प्रॉफिट अनएक्सपेक्टेड है, ऑन एवरेज से ज्यादा है, तो फिर सरकार उस पर ज्यादा टैक्स वसूलती है। जो इंपोज किया जाता है टैक्स, वो आम जो टैक्स का एक जो स्लॉट कहते, कह सकते हैं, स्लैब होती है, उससे ज्यादा टैक्स वसूला जाता है, उसे ही कहा जाता है विंडफॉल टैक्स। तो विंडफॉल टैक्स कब होगा, ये कुछ स्पेसिफिक कंपनीज पर लगाया जाता है जब उनका प्रॉफिट औसत की तुलना में ज्यादा होता है, अनएक्सपेक्टेड होता है, तो वहां पे टैक्स ज्यादा वसूला जाता है, उसी को नाम दिया जाता है क्या, विंडफॉल टैक्स। ठीक है, अब देखिए, windfall tax on crude petroleum produced by companies like the state owned oil and natural gas corporation. Windfall tax किस चीज पर, क्रूड पेट्रोलियम, अ, क्रूड पेट्रोलियम पर, जो कच्चा तेल निकलता है, पेट्रोल है, ये किसके द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है, कंपनीज। और कंपनीज कौन सी, जैसे कि कुछ ऐसी कंपनीज हैं जो सरकार के स्वामित्व वाली कंपनी है, जैसे कि ओएनजीसी, ये फुल फॉर्म दे रखी है, oil and natural gas corporation has been reduced. अब ये जो विंडफॉल टैक्स है ये क्या कर दिया गया है, कम कर दिया गया है, रिड्यूस कर दिया गया है। और कहां तक, 4350 करोड़, अ, 350 रुपए तक कम कर दिया गया है। कहां से? पहले ये इतना था पर टन, अब ये पर टन कितना लगता है? इतना लगता है। और as per the previous revision, ये किसके अकॉर्डिंग है? जो पिछली बार संशोधित दरें थे उसके अकॉर्डिंग ये चीजें हैं, ये फैक्ट्स हैं। ठीक है, एक बार फिर समझेंगे। देखिए ज़्यादा कुछ नहीं है, चीज़ें वही हैं। अगर आपने इंग्लिश पढ़ना सीखा है मेरे साथ the Hindu newspaper के थ्रू, तो आप समझते ही होंगे कि कितना आसान बाकी के सेशंस आपको लगते हैं, कितने आसान और एडिटोरियल्स या फिर कोई भी आर्टिकल आप पढ़ो, चाहे फ्रंट पेज पढ़ो या किसी भी न्यूज़ को आप पढ़ते हैं तो बहुत आसान लगता है, क्योंकि आपने एडिटोरियल पढ़ना सीखा है। यहाँ पे थोड़ा सा विशेष क्या है, थोड़ी सी विशेष चीज यहाँ पे ये है कि कुछ टर्म्स ऐसे हैं जो अलग से यूज होते हैं बिजनेस आर्टिकल्स के अंदर, तो वो टर्म्स आप समझेंगे, जैसे कि हमने विंडफॉल टैक्स को समझा है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है, विंडफॉल टैक्स समझ में आ गया कौन सा टैक्स है, किस पर, crude petroleum product, crude petroleum पर, जो किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है, ऐसी कंपनीज के द्वारा जो कि सरकार के स्वामित्व वाली कंपनी है, जैसे कि एक नाम दे रखा है ओएनजीसी। अब इस टैक्स पर क्या कर दिया गया है, रिड्यूस कर दिया गया है। टैक्स को क्या कर दिया गया है, रिड्यूस कर दिया गया है। और कहां तक ले जाया गया है, इस रुपए तक। कहां से, पहले इतना था, किसके अकॉर्डिंग है, प्रीवियस रिवीजन के अनुसार है। पिछली बार जो टैक्स लग रहा था या पिछली बार जो दरें थी उसके संशोधन जो किया गया था, रिवाइज्ड का मतलब यही होता है, है ना, उसके अकॉर्डिंग ये चीजें हैं। ठीक है, अगले स्लाइड में देखिए। नेक्स्ट कह रहा है the additional duty on diesel has been brought down to rupees 2.5 from rupees 7.5 per litre earlier. Additional duty अतिरिक्त शुल्क, ठीक, अतिरिक्त शुल्क किस पर, डीजल पर। ये शुल्क का क्या किया गया है, ये नीचे लाया गया है, ये कम कर दिया गया है। कितना, ढाई रुपए तक ले जाया गया है। पहले कितना था, इतना, प्रति लीटर साढ़े सात रुपए की कर लगता था, अब कितना लगेगा, ढाई रुपए लगेगा। अर्लियर मतलब ये पहले समय में पहले के लिए आता है। एंड the levy, levy का मतलब भी टैक्स होता है। ऑन एविएशन टरबाइन फ्यूल, ये एविएशन टरबाइन फ्यूल, एविएशन का मतलब होता है उड्डयन से संबंधित, एरोप्लेन से संबंधित। इसको एक सिंपल भाषा में समझाया गया है जेट फ्यूल। तो हवाई जहाज में जो फ्यूल डलता है ना, उसमें अगर बात करें तो उसमें कटौती की गई है। और कहां तक ले गए हैं, डेढ़ रुपए। पहले कितना था, छह रुपए प्रति litre. According to the latest notification, ये जो अभी सूचना मिली है उसके अकॉर्डिंग ये आंकड़े हैं। और ये सूचना किसने जारी की है, ये ये जारी की है वित्त मंत्रालय ने। एक बार फिर देखें, ज्यादा कुछ नहीं, आंकड़ों का खेल है यहाँ पे। एडिशनल ड्यूटी अतिरिक्त शुल्क, ड्यूटी नाउन है, एडिशनल एडजेक्टिव है, the determiner है, और जिन वर्ड्स के एंड में एल होता है वो एडजेक्टिव्स होते हैं, ये आपको पता है। तो एडिशनल यहाँ पे क्या है, एडजेक्टिव है। जो अतिरिक्त शुल्क है किस पर, डीजल पर, उसको क्या किया गया है, नीचे लाया गया है, कहां तक, ढाई रुपए तक ले जाया गया है। पहले कितना था, साढ़े सात प्रति लीटर लगा करता था डीजल पर। और लेवी जो है, टैक्स जो है किस पर, जेट फ्यूल पर, उसको डेढ़ रुपए तक ले जाया गया है। पहले कितना था, छह रुपए प्रति लीटर तक था। ये जानकारी किसने दी है, वित्त मंत्रालय ने। अब कह रहा है the levy on petrol continues to be nil, जबकि जो पेट्रोल पर लेवी लगती थी, टैक्स लगता था, वो अभी भी कितना है, निल है, जीरो है, अभी भी निल ही है, कोई उसमें बदलाव नहीं किया गया है। आगे देखेंगे, ऑन जुलाई फर्स्ट, एक जुलाई को जब आप डेट की बात करते हो और पर्टिकुलरली उसी डेट की बात करते हो तो किसका प्रयोग किया जाता है, ऑन का, तो यहां ऑन लगा हुआ है। एक जुलाई को विंडफॉल प्रॉफिट टैक्सेज, जो विंडफॉल से प्रॉफिट, मतलब विंडफॉल प्रॉफिट जो है उससे जो टैक्सेस लगाए गए हैं, वर फर्स्ट इम्पोज्ड, ये पहले लगाए गए थे ऑन इंडियन कंपनीज, भारतीय कंपनियों पर, as the country joined a growing number of nations, क्योंकि देश ने उन देशों की लिस्ट में शामिल हो गया था that tax super normal profits of energy firms. ठीक है, तो that tax super normal profits, वो, वो राष्ट्र जो कि टैक्स लगाते हैं किन पर, जो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट्स है, मतलब ज्यादा प्रॉफिट किसी को हो रहा है एनर्जी फर्म्स में, तो उन पर टैक्स, उन देशों की सूची में भारत भी शामिल हो गया था। जुलाई एक को विंडफॉल प्रॉफिट टैक्सेस जो हैं वो पहले इंपोज किए गए थे, अब ये वर इंपोज्ड है, ये पैसिव का स्ट्रक्चर है। ठीक है, तो कह रहा है कि एक जुलाई को पहली बार टैक्स लगाए गए थे किस पर, भारतीय कंपनियों पर। क्यों? क्योंकि देश जो है, भारत देश जो है वो उस, उन देशों की लिस्ट में शामिल हो गया है। वो देश, अब ये देशों के लिए दैट है, रिलेटिव प्रोनाउन है, जो कि टैक्स लगाते हैं किस पर, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट्स पर, और किसके प्रॉफिट्स, एनर्जी फर्म्स के प्रॉफिट्स। ठीक है, हाउएवर, हालांकि international oil prices have cooled, cool का मतलब है कम हो जाना। ठीक है, अब ये थोड़ा ध्यान रखें, इस प्रकार के जो वर्ड्स आप सीखते हैं यहां पे, कूल हो जाना, कीमतों का कूल हो जाना मतलब कम हो जाना कीमतें। तो कह रहा है कि हालांकि अंतर्राष्ट्रीय तेल की जो कीमतें हैं वो कम हुई हैं तब से, तब से अब तक अंतर्राष्ट्रीय तेल की कीमतें कम हुई है। इरोडिंग, तो इस चीज से क्या हो गया है, कमजोर हो गया है। इरोड क्या होता है नोट करेंगे, इंपॉर्टेंट वर्ड है। इरोड का मतलब है वीकन, या फिर क्या कहोगे, डीबिलिटेट, कमजोर कर देना। ठीक है, द प्रॉफिट मार्जिन्स, तो इसने क्या कर दिया है, प्रॉफिट मार्जिन को कम कर दिया। किस पर, और both oil producers and refiners, दोनों का, जो रिफाइनर्स हैं वो भी और जो प्रोड्यूसर्स हैं वो भी, रिफाइनरी चलाने वाले, है ना, इन दोनों के प-, प्रॉफिट को कम कर दिया। बोथ के साथ में हमें एंड लगाना होता है, ये बात आपको ध्यान होनी चाहिए।
फिर कह रहा है विंडफॉल टैक्स, विंडफॉल टैक्स जो है is levied, is levied passive है, बी के साथ थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस है, और किसका पैसिव है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का पैसिव है ये, ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का पैसिव है। तो विंडफॉल टैक्स जो है वो लगाया जाता है किस पर, as a special additional excise duty, किस रूप में, इस रूप में, विशेष अतिरिक्त, अ, शुल्क के रूप में, विच इज एम्ड एट, जिसका लक्ष्य क्या होता है, ये उत्पाद शुल्क होता है, एक्साइज ड्यूटी है ना, विच इज एम्ड एट, जिसका लक्ष्य ये होता है, एम्ड में एट लगता है, एब्जॉर्बिंग द सुपर प्रॉफिट्स, जो ये टैक्स किस लिए लगता है, जिनका प्रॉफिट ज्यादा है उनको एब्जॉर्ब करने के लिए, और ये किसके द्वारा कमाया जाता है, डोमेस्टिक क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर्स, जो भी घरेलू मतलब देश के अंदर क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर्स है, कच्चा तेल उत्पादन करने का काम करते हैं, due to high global crude, किसके कारण, high global crude product prices के कारण, और रिवाइज किया जाता है, मतलब इसको संशोधित किया जाता है, इसको चेंज किया जाता है एवरी फोर्टनाइट, हर दो सप्ताह से, फोर्टनाइट दो सप्ताह के समय को बोलते हैं, किसके द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा। फिर समझिए, विंडफॉल जो है, विंडफॉल टैक्स लेवी करते हैं, लेवी करते हैं मतलब टैक्स इंपोज करते हैं, किस रूप में, इस रूप में, जो कि इसका लक्ष्य क्या होता है, जो सुपर प्रॉफिट कमाया है डोमेस्टिक क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर्स ने, किस कारण से, high global crude product prices के कारण, इसके कारण जो प्रॉफिट इनको हुआ है उसको एब्जॉर्ब करना, मतलब उसको बैलेंस करना इसका उद्देश्य है, और इसको रिवाइज किया जाता है हर दो सप्ताह से, किसके द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। The rates of the levies are being changed, अब कह रहा है कि जो टैक्स की दरें हैं वो चेंज की जा रही हैं, ये भी पैसिव है, बीइंग के साथ थर्ड फॉर्म आ रहा है, और ये पैसिव किसका है, ये कंटिन्यूअस का पैसिव है, ठीक है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का पैसिव है। तो कह रहा है कि दरें जो हैं लेवीज की वो बदली जा रही हैं डिपेंडिंग ऑन, किस पर निर्भर है ये चीज, डिपेंड के साथ में ऑन लगता है, और यहां नोट भी कर लें आप कि डिपेंड के साथ साथ कुछ और भी ऐसी वर्ब्स हैं जहां पे ऑन लगता है। डिपेंड के साथ रिलाई होता है, इसके साथ साथ हिंज होता है, इसके साथ साथ आप कह सकते हो, अ, रेस्ट होता है, ठीक है, ये सब चीजें हैं, इनके साथ में हम क्या लगाते हैं, ऑन लगाते हैं। इन सभी का मतलब क्या है, निर्भर होना है। तो ये सब निर्भर करता है क्रूड प्राइसेस पर, कच्चे तेल की कीमतों पर, एंड रिफाइनिंग स्प्रेड, और रिफाइनरी का फैलाव, मतलब कहां तक है रिफाइनरी, उस पर निर्भर करता है, ठीक है। तो ये सब, ये रेट्स हैं, लेवीज मतलब टैक्स की, वो बदलती रहती हैं, इन चीज़ों पर डिपेंड करती हैं। तो ये था आज के इस सेशन में जहां हमने जाना कि कैसे आप business news आर्टिकल को डील कर सकते हैं, और ये अप्रोच आपको सीखनी है अगर आप बैंकिंग की तैयारी करते हैं विशेष रूप से उनके लिए। और आजकल तो एसएससी में भी जोड़ दिया है, एडिटोरियल आएगा, कॉम्प्रिहेंशन का सेगमेंट ज़्यादा आएगा, तो वहां पर भी हो सकता है कि कोई एक सेगमेंट आपसे पूछ लिया जाए जहां पर economy related, business related words मिल जाएं, तो बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है उनके लिए। तो ये पढ़ने की आदत डाल लीजिए, क्योंकि ये एडिटोरियल्स जो होते हैं या ये आर्टिकल्स जो होते हैं थोड़े से अलग शब्दों के साथ आपको दिए जाते हैं, और वो शब्द हम तभी सीख पाएंगे जब आप बार-बार में इसकी प्रैक्टिस करेंगे, बार-बार में इस तरह के आर्टिकल्स पढ़ेंगे।
मुलाकात होगी कल ठीक शाम पाँच बजे एक नए सेशन के साथ, जहां पर हम डिस्कस करेंगे the Hindu Editorial. तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।